दोस्तों, आज का वीडियो आप सब लोग के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे टूल के बारे में बताने वाला हूं जिसकी मदद से आपका Tally का काम 90% आसान हो जाएगा। अब देखो, जब हम Tally सीखते हैं तो हमें लगता है कि नॉर्मली एक दो ट्रांजैक्शंस करनी होती है, नॉर्मली कुछ लेजर्स क्रिएशंस करने होते हैं, लेकिन जब आप जॉब प्रोफाइल पे होते हो तो आप नोटिस करते हो कि पर डे में हमें कितने मल्टीपल ट्रांजैक्शंस और मल्टीपल एंट्रीज करनी पड़ती है। अब ऐसे केस में क्या होता है कि आपका काफी टाइम चला जाता है। तो इस टूल की अगर मैं बात करूं तो इस टूल की मदद से अगर आपके पास आपके ट्रांजैक्शंस का डेटा है और उस डेटा को आपको इनरोल करना है अपने Tally सॉफ्टवेयर में, तो वो काम आपका कुछ सेकंड्स में ही हो जाएगा। सो I know कि इतना जानने के बाद आप इस सॉफ्टवेयर के लिए जरूर एक्साइटेड होंगे जो कि आपके काम को 90% आसान बना सकता है। तो ये सॉफ्टवेयर है क्या? ये सॉफ्टवेयर है Suvit, और आज की डेट में काफी अकाउंटेंट्स एंड CA इस सॉफ्टवेयर को यूज कर रहे हैं अपने काम के स्पीड को और लेवल को बढ़ाने के लिए। अब इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Suvit को कैसे डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। दूसरा, आपको इसे कैसे यूज करना है, एक प्रॉपर ट्यूटोरियल होने वाला है ये, जिसके बाद आपको Suvit software use करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। एंड बिलीव मी कि इसके बाद आप अपने Tally के काम को बहुत ही ज्यादा आसान बना पाओगे। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आपको यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मल ध्यान देते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, जहां पे सिंपली आपको गूगल पे आ जाना है और यहाँ पे सिंपली आपको लिखना है Suvit। जैसे हम Suvit लिखते हैं एंड एंटर करते हैं, सबसे पहला जो आपको यहाँ पे एड्रेस मिलेगा वो मिलेगा Suvit Tally Automation for Accountants. अब यहाँ पे सिंपली आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का ओवरव्यू आपके सामने आ जाएगा, जहां पे Suvit की प्रॉपर वेबसाइट इंट्रोडक्शन आपके सामने आ जाएगी और यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा sign in and sign up का। अब क्योंकि मैंने पहले से इसमें अकाउंट क्रिएट कर रखा है तो मुझे साइन इन करना है, बट साइन अप प्रोसेस क्या है इसके बारे में एक छोटा सा डेमोन्स्ट्रेशन मैं आपको दे देता हूँ। आपको सिंपली साइन अप पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके की स्क्रीन हमारे सामने आती है, जिसमें आपको सिंपली अपना मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। ओटीपी आपके पास आएगा, आपको ओटीपी डाल देना है। और उसके बाद जो आपकी बेसिक इन्फॉर्मेशन है, लाइक नाम हो गया, लास्ट नेम हो गया और छोटी मोटी चीजें और, वो सब चीजें डालने के बाद आपका अकाउंट Suvit पे क्रिएट हो जाता है। क्रिएट होने के बाद कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आपके सामने आ जाएगा, जहां पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा Tally कनेक्टर का। तो बेसिकली आपको यहाँ पे देख रहे हो आप, इस पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे ऑप्शन पूछेगा 64 बिट में आपको चाहिए, 32 बिट में चाहिए। आपका जो सिस्टम है उसकी आप प्रॉपर्टीज चेक कर लेना, उसमें 32 बिट या 64 बिट किस बिट को एक्सेप्ट करता है उसमें आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद सिंपली जब आप इसे डाउनलोड कर लोगे तो कुछ इस तरीके की स्क्रीन आपके सामने आएगी, जिसमें my companies, add companies, settings, इन सब का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। अब नॉर्मली ऑन स्क्रीन आप देखोगे कि मैंने मोहन ट्रेडर्स करके, जो कि मेरा Tally में एक कंपनी है, उसको मैंने यहाँ पे एड ऑन कर रखा है। अब यहाँ पे बात करते हैं, जब आप आओगे तो आपको ये ब्लैंक मिलेगा, यहाँ पे कोई भी कंपनी नहीं मिलेगी।
तो हम ऐड कंपनी में जाएंगे। ऐड कंपनी में जाने के बाद यहाँ पे शो कर रहा है, क्योंकि मेरे Tally में मैंने दो कंपनी क्रिएट की है, एक मोहन ट्रेडर्स, एक अमित ट्रेडर्स। तो अमित ट्रेडर्स मुझे यहाँ पे शो कर रहा है। मुझे क्या कर लेना है कि इसको सब्सक्राइब पे क्लिक करना है और मैं कर दूंगा यहाँ सब्सक्राइब पे क्लिक। अब जैसे मैं सब्सक्राइब पे क्लिक करता हूँ, आप देखोगे कि Tally और Suvit software दोनों आपस में कनेक्ट हो गए और Tally में से मेरी कंपनी का जो डेटा है, यानी कि मैं बोलूँ कि मेरी जो कंपनी है वो लिंकअप हो रही है Suvit software के साथ। अब नॉर्मली आप देख सकते हो कि Amit traders ledger synced successfully यहाँ पे हो चुका है, मैं कर देता हूँ ओके। अब यहाँ पे आपको दो चीजें करनी है। आप देखोगे अमित ट्रेडर्स के नीचे दो ऑप्शंस आ रहे हैं, एक आ रहा है सिंक वाउचर्स का, एक आ रहा है सिंक मास्टर्स का। ये क्या है देखो, Tally में मास्टर कैटेगरी में क्या आता है, लेजर्स और आपके स्टॉक, और वाउचर्स में जो भी आप ट्रांजेक्शन्स करते हो। तो आपको क्या करना है कि सिंक वाउचर और सिंक मास्टर करना है, ताकि जो भी आपकी Tally में लेजर्स है, जो भी आपके स्टॉक आइटम्स है, जो भी आपकी जर्नल एंट्रीज है, उन सबको आप Suvit की मदद से बड़ी आसानी से मैनेज कर सको। तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे सिंक वाउचर पे क्लिक कर देना है और उसमें आपका सारा डेटा फैच हो जाता है Suvit software के साथ। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो हमारे वाउचर्स है वो यहाँ पे सिंक हो गए हैं प्रॉपर तरह से। हम इसे ओके कर देते हैं। सेम यही चीज हमें करना है सिंक मास्टर्स के साथ। हमने यहाँ पे क्लिक किया और ये भी कुछ सेकंड्स का टाइम लेगा और इसका जो भी डेटा है आप देख सकते हो जीरो परसेंट पे भी, और ये पूरा जो डेटा है वो हमारा सिंक्रोनाइज हो जाएगा Suvit software के साथ। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा अमित ट्रेडर्स में जो भी लेजर्स है वो भी प्रॉपर तरीके से सिंक हो चुके हैं, यानी कि मास्टर वाला जो पोर्शन है वो भी हमारा सिंक हो चुका है। अब यहाँ पे हमारा जो Tally सॉफ्टवेयर यानी हमारी कंपनी जो है वो Suvit के साथ प्रॉपर कनेक्ट हो चुकी है। और इसका जो पहला प्रैक्टिकल मैं आपको बताऊंगा, इसी से आप अंदाजा लगा सकोगे कि Suvit software की वजह से कितना ज्यादा बेनिफिट आपको हो सकता है। बेसिकली जब आप किसी CA के अंडर वर्क करते हैं या फिर मान लो कि एज एन अकाउंटेंट जब आप वर्क कर रहे हैं, तो वहां पे कई बार बैंक की स्टेटमेंट आती है। हमें क्लाइंट जो भी है हमारा, उसका हमें स्टेटमेंट लेना होता है, बेसिकली उसके आईटीआर भरने के लिए या फिर डिफरेंट पर्पज से हमें उसका स्टेटमेंट चाहिए होता है। अब स्टेटमेंट में पूरे साल की एंट्रीज है, मान लो छह महीने की एंट्रीज है, तीन महीने की एंट्रीज है, जिसमें बहुत ही सारा डेटा है। अब अगर एक एक करके आप उस पूरे डेटा की एंट्री करने लग जाओगे तो आप अंदाजा लगाओ कि आपको कितना टाइम लगेगा, बहुत टाइम लगेगा। लेकिन Suvit software की मदद से आपके पास जितने नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन्स है एज अ स्टेटमेंट, उन सबको आप कुछ सेकंड्स में इंसर्ट कर सकते हो। कैसे, मैं आपको शो करता हूँ। अब नॉर्मली आ जाते हैं अपने Suvit डैशबोर्ड पे, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो, और यहाँ सबसे पहले हमें आना है बैंकिंग वाले टर्म में। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो मेरी दूसरी कंपनी है मोहन ट्रेडर्स, वो यहाँ पे ऑलरेडी आप नोटिस कर पा रहे होंगे, जिसमें मैंने कुछ ना कुछ डेटा यहाँ पे एड ऑन किया हुआ है। अब अब जो हम काम करने वाले हैं बिल्कुल फ्रेश होने वाला है, ताकि चीजें आपको फ्रेशली समझ में आए। तो हम क्या करेंगे, आएंगे यहाँ पे इंपोर्ट स्टेटमेंट पे, हम यहाँ पे आए सेलेक्ट कंपनी में, हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे जो अभी हमारी फ्रेश कंपनी है जिसे अभी हमने सिंक किया, तो हम अमित ट्रेडर्स को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे।
इसके बाद ये पूछेगा आप डेटा कौन से अकाउंट में डाल रहे हो। तो बेसिकली आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि मैंने बैंक ऑफ बड़ौदा करके जो मेरा बैंक है वो मैंने यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है। अगर इन केस आपने यहाँ पे जिस भी बैंक का डेटा आप एड ऑन कर रहे हो, लाइक आप पंजाब नेशनल बैंक का डेटा एड ऑन कर रहे हो, आप स्टेट बैंक का डेटा एड ऑन कर रहे हो, और अगर आपने उसका लेजर नहीं बना रखा है तो पहले आपको Tally में उसका लेजर बनाना है, उसके बाद आपको उस डेटा को सिंक करना है, ये आपको ध्यान रहे, नहीं तो फिर आपको इशू आएगा। फॉर एन एग्जाम्पल मैं क्विक डेमो दे देता हूँ आपको। जैसे हम यहाँ पे आए और अमित ट्रेडर्स में मैं यहाँ चला जाता हूँ क्रिएट पे और मैं यहाँ पे एक लेजर क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने लेजर यहाँ पे क्रिएट कर लिया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का। मान लीजिए आपका data state bank of India का है, मैंने लिखा। इसके बाद हम नीचे आए, हमने लिखा यहाँ पे बैंक अकाउंट, फिर हमने किया एंटर और यहाँ मैं ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो लेजर है वो मैंने क्रिएट कर दिया। अब यहाँ पे अभी मैं अगर जाऊं इस पे और मैं यहाँ पे चेक करूं तो यहाँ पे अभी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो लेजर मैंने बनाया वो यहाँ पे शो नहीं करेगा। क्यों नहीं शो कर रहा? क्योंकि आपको याद होगा कि हमने क्या किया था कि अमित ट्रेडर्स में सिंक मास्टर पे क्लिक किया था, जिसकी मदद से जो भी लेजर या जो भी स्टॉक आइटम्स मास्टर का जो भी डेटा है वो आ जाता है। लेकिन मैंने लेजर कब बनाया? इसको सिंक करने के बाद। तो जो भी नया डेटा आप एड ऑन कर रहे हो Tally सॉफ्टवेयर में, उसके बाद आपको इसे सिंक मास्टर पे जरूर क्लिक करना है, तभी वो लेजर जो है वो उसमें काउंट होगा। अभी आप देख रहे हो दोबारा से जो मैंने नया डेटा बनाया वो नया डेटा इसमें फेच किया जा रहा है और अब मैं वहां पे चेक करूंगा तो ये मुझे शो करेगा। अब यहाँ पे हमने इसे सिंक कर दिया। अब हम यहाँ पे डैशबोर्ड में आते हैं, एक बार इसको रिलोड कर देते हैं हम सिंपली, और यहाँ पे रिलोड करने के बाद मैं इंपोर्ट स्टेटमेंट में जाता हूँ, सेलेक्ट कंपनी में जाके मैंने अमित ट्रेडर सेलेक्ट किया और बैंक में जाके अब मैं अगर देखूं तो आप नोटिस करोगे कि यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो लेजर है वो यहाँ पे शो कर रहा है। आई होप कि पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि इनकेस अगर आपने लेजर नहीं बना रखा तो पहले आपको लेजर क्रिएट करना है, डेटा को सिंक करना है, उसके बाद ही आपका लेजर यहाँ पे शो करेगा। फिलहाल मेरा जो स्टेटमेंट है वो है बैंक ऑफ बड़ौदा का, तो मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, क्लिक टू अपलोड में जाता हूँ और जहां पे भी आपने अपना डेटा रखा है, लाइक मैंने जो डेटा रखा हुआ है वो मैंने रखा है यहाँ डेस्कटॉप पे, बैंकिंग वाले टर्म में गया और यहाँ पे आप देखोगे pdf में मेरा पूरा स्टेटमेंट है, जैसे हम बैंक से लेके आते हैं। तो हमने यहाँ पे pdf स्टेटमेंट जो है वो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया और मैं इसे ओपन पे क्लिक करूंगा। अब यहाँ पे देखो सारा कुछ मैंने कर दिया। इसके बाद सिंपल मुझे एक सिंगल अपलोड पे क्लिक करना है। अपलोड पे क्लिक करने के बाद आप देखोगे कि यहाँ पे मेरा प्रोसेस कंप्लीट हो गया है और यहाँ प्रोसेसिंग चल रहा है और ये सिर्फ कुछ सेकंड्स का टाइम लेगा, डिपेंड करता है आपका स्टेटमेंट कितना बड़ा है। मान लो कि 50-60 पेज का है तो जाहिर सी बात है उस डेटा को इंपोर्ट करने में थोड़ा सा टाइम लेगा। मेरा जो डेटा है वो 2 पेज का है तो यहाँ पे 5 से 10 सेकंड का टाइम लेगा और इसे ये कंप्लीट करके शो कर देगा। और आप देखेंगे कि कुछ सेकंड्स का इसने टाइम लिया और ये जो हमारा डेटा है जिसमें लगभग 52 यानी 52 ट्रांजेक्शन्स है वो यहाँ पे कंप्लीटली अपलोड हो गए। अब यहाँ पे देखो ये शो कर रहा है पेंडिंग। अब ये पेंडिंग क्यों है, पहले इस पॉइंट को समझ लेते हैं। देखो मैं 52 पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद आप देखोगे कि ऑटोमेटिकली जितने भी ट्रांजेक्शन है लाइक बैंक स्टेटमेंट जो हो गए वो सब यहाँ पे आपको शो रहे होंगे, और वो एंट्रीज किस वाउचर से रिलेटेड है वो भी इसने बाय डिफॉल्ट यहाँ पे मेंशन कर दिया है कि रिसिप्ट, पेमेंट और स्पेशली कॉन्ट्रा वाउचर होता है। तो यहाँ पे जिन जिन से वो रिलेटेड है रिसिप्ट और पेमेंट से, वो सब वाउचर्स अपने आप आ गए। एक चीज जो हमें इसमें डालनी पड़ेगी मैनुअल, वो क्या है, लेजर्स। लेकिन उसमें भी हमें ऑटो सजेशन का ऑप्शन मिल जाता है। अब ये क्या है मैं आपको शो करता हूँ। मान लो कि मैं यहाँ पे गया डिस्क्रिप्शन में और मुझे एक टाइप की एंट्रीज देखनी है जिसपे मैं एक तरह का लेजर दे सकूं। तो फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे आया और यहाँ पे आने के बाद मैं लिखता हूँ C A R G A charge. तो बैंक के एस एम एस चार्जेस होते हैं जो कि यहाँ पे इसने शो किया हुआ है S M S alert charge या फिर S M S alert charge September 20, दिसंबर 20 और पेमेंट वाउचर में सारी एंट्रीज है। अब ये सब क्या है मेरे लिए, एक तरीके का इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। क्या है मेरे लिए, इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। तो इसको हम यहाँ पे कोई सा भी नाम दे देते हैं, लाइक इसका हम कोई सा एक लेजर बना देते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पे ऑप्शन मिलता है क्रिएट लेजर का। आपको दोबारा वो वाला प्रोसेस करने की जरूरत नहीं कि आप Tally में जाओ, लेजर बनाओ, सिंक करो, इतना नहीं करना। इसमें यहीं पे आपको क्रिएट लेजर का ऑप्शन दिया है, आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप इसमें ये चीजें डाल दो, लाइक हमारे लेजर का नाम क्या है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया बैंक चार्जेस इस तरह से, और यहाँ पे मैं इसका ग्रुप डाल देता हूँ यहाँ पे इनडायरेक्ट एक्सपेंस का, ये मैंने किया और मैं कर दूंगा इसे ऐड। अब जैसे मैं ऐड पे क्लिक करूंगा यहाँ पे ऊपर मैसेज आ जाएगा लेजर क्रिएटेड सक्सेसफुली। अब लेजर क्रिएट करने के बाद हमें क्या करना है कि हमें इन चारों पे एक ही बार में लेजर अप्लाई करना है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ सीरियल नंबर पे क्लिक करूंगा जिससे चारों एक ही बार में सेलेक्ट हो जाएंगे, और बल्क ऑपरेशन में जाके यहाँ पे लेजर वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद जो अभी हमने लेजर बनाया वो लेजर क्या है, बैंक चार्जेस का, मैंने क्लिक किया और आप देखोगे कि चारों पे एक ही बार में जो वो लेजर है वो यहाँ पे आ गया। मुझे एक एक करके सब पे करने की जरूरत नहीं है। अब मैं इसे सेव कर देता हूँ, मैंने सिंपली यहाँ सेव पे क्लिक किया और अब अगर मैं बैंक आऊंगा, आप यहाँ पे नोटिस करोगे मैं बैक आऊंगा तो मुझे शो कर रहा है कि 52 टोटल ट्रांजेक्शन्स हैं, जिसमें से चार आपने कंप्लीट कर दी, यानी कि सेव कर दिया आपने, उसे चेक कर लिया, रिव्यू कर लिया, और जो उसमें लेजर्स की कमी थी वो आपने कंप्लीट कर दिया, और 48 ट्रांजेक्शन्स अभी भी पेंडिंग है। इसके बाद अगर मैं दोबारा इस पे क्लिक करूं, मान लो कि यहाँ पे कुछ ट्रांजेक्शन है जिसमें हितेश का नाम लिखा हुआ है और हमें पता है कि हितेश जो है वो पेमेंट्स कर रहा है अलग अलग, तो हमने मान लो कि यहाँ पे गए और मैंने सर्च कर लिया कि हितेश के नाम से कितने ट्रांजेक्शन है। अब जैसे मैं यहाँ पे हितेश डालता हूँ, हितेश के नाम से यहाँ पे काफी सारे ट्रांजेक्शन हमारे पास आ जाते हैं। अब मान लो कि हितेश हमारा सन्ड्री क्रेडिटर है या फिर मान लो हितेश हमारा सन्ड्री डेटर है, तो आपको वही सेम प्रोसीजर अपनाना है। आपको यहाँ क्रिएट लेजर में जाके उसका जो भी अकाउंट नेम है वो हम डाल देंगे, लाइक हमने हितेश नाम से बना दिया, और उसका जो भी ग्रुप है लाइक वो सन्ड्री डेटर है या क्रेडिटर है वो हम डालेंगे, और एक ही बार में सबको हम यहाँ पे अपडेट कर देंगे बड़े ही सिंपल तरह से।
इसके साथ ही एक और प्लस पॉइंट यहाँ पे आपको मिल जाता है जो कि है ऑटो सजेशन का। आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे लिखा है सजेस्टेड लेजर, जिसमें लिखा है बैंक चार्जेस, बैंक चार्जेस इस तरह से। अब यहाँ पे इसका क्या प्लस पॉइंट है कि अभी हमें मैनुअली बैंक चार्जेस करके जो लेजर है वो बनाना पड़ा, उसका ग्रुप लिखना पड़ा, लेकिन एक बार हमने बना दिया तो आगे जब भी ऐसे ट्रांजेक्शन्स आएंगी तो ये आपको ऑटो सजेस्ट कर देगा, आपको दोबारा इसे क्रिएट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब इसके बाद एक और टर्म को समझते हैं। मान लो कि जो मैंने ट्रांजैक्शंस के बैंक में स्टेटमेंट है और इस स्टेटमेंट के डेटा को मैंने क्रॉस चेक करके क्रिएट कर दिया, क्लियर कर लिया। अब मुझे ये डेटा भेजना है Tally में, क्योंकि ये सब हम कर किस लिए रहे हैं, Tally सॉफ्टवेयर के लिए। मुझे ये सारा डेटा Tally में भेजना है, तो ये मैं कैसे करूंगा? देखो यहाँ पे सबसे पहले जो आपने सेव्ड रिकॉर्ड्स है उनको आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आएंगे और सबको सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सेंड टू Tally, आपको इस पे क्लिक करना है। और आप देखोगे कि जैसे मैंने इसे सेंड टू Tally पे क्लिक किया तो यहाँ पे लिख के आ रहा है four transaction successfully synced in Tally, यानी कि ये जो चारों ट्रांजेक्शन है ये सक्सेसफुली Tally में सिंक हो चुकी है। एक बार क्रॉस चेक करके देखते हैं ताकि ये चीज और अच्छे से क्लियर हो जाए। तो सिंपली आते हैं हम अपने Tally में, और Tally में आने के बाद नॉर्मली आप गेटवे ऑफ Tally में आते हो, फिर आपको डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में जाना है। हमने इस पे क्लिक किया और हमने क्लिक किया डे बुक पे। अब डे बुक पे क्लिक करने पे यहाँ पे मुझे सिर्फ एक एंट्री शो कर रहा है। क्यों शो कर रहा है? क्योंकि ये जो एंट्री है इसका टाइम पीरियड दूसरा है और जो हमारी वो चारों एंट्रीज है उसका टाइम पीरियड दूसरा है। तो मैं यहाँ पे सिंपल ऑल्ट एफ टू करूंगा और इसका टाइम पीरियड चेंज करूंगा। तो मैं इसका टाइम पीरियड दे देता हूं यहाँ पे एक चार दो हजार उन्नीस। मान लो हमारा डेटा यहाँ से है प्रॉपर, तो हमने यहाँ से डाल दिया और मैं यहाँ पे सिंपली एंटर करता हूँ। तो आप देखोगे 5 मार्च 2020 जो कि अभी हमने वहां से सिंक किया था, फिर यहाँ पे 19 जून 2020, 23 सितंबर 2020 और जो जो हमने वहां पे चारों ट्रांजैक्शंस को सिंक किया, Tally में सेंड किया, वो चारों एंट्रीज आपके सामने है। इस तरह से अगर आपकी पूरी बैंक स्टेटमेंट है तो आप उसे बड़ी आसानी से Tally में सिंक कर सकते हो और ये प्रोसीजर आपके इस लंबे प्रोसीजर से बहुत आसान होने वाला है। अब इतना काम होने के बाद एक और चीज के बारे में आपको बता दूं जो आपके लिए बेनिफिट हो सकता है, जो कि है जब आप सेटिंग पे जाओगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है रूल लिस्ट का। अब ये रूल लिस्ट क्या है? बेसिकली जो आपने बल्क सिलेक्शन किया है सर्च करके एंड सेव किया है वो सभी आपको यहाँ रूल लिस्ट में देखने को मिल जाते हैं। लाइक अभी हमने देखा बैंक चार्जेस का हमें एक लेजर की जरूरत पड़ी तो वो हमने यहाँ पे एक रूल बना दिया। अब मान लो कि हम और भी कंपनीज को मैनेज कर रहे हैं, जैसे एज ए CA आप देखो या फिर अगर आप कहीं पे वर्क करते हो तो वहाँ पे डिफरेंट कंपनीज डिफरेंट क्लाइंट्स आपके हो सकते हैं। अब मान लो कि ये वाला जो रूल है वो मैं सब पे वन बाय वन नहीं बनाना चाहता, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो कि आपको यहाँ ऑप्शन मिलता है क्लोन रूल का। आपको सिंपली ये वाला जो रूल है इसको सेलेक्ट कर लेना है और क्लोन रूल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो भी आपकी दूसरी कंपनी है जिस पे आप इसे अप्लाई करना चाहते हो, लाइक मोहन ट्रेडर्स हो गया, मैंने इस पे अप्लाई कर दिया, और जो भी उसका बैंक है, लाइक पंजाब नेशनल बैंक है, हमें उस पर अप्लाई करना है, तो ये वाला जो लेजर है वो ऑटोमेटिकली उसके लिए बन जाएगा, आपको वहां पे इसे दोबारा नहीं बनाना पड़ेगा। तो ये आपके लिए काफी बेनिफिशियल है कि आपके पास जो भी दूसरी कंपनीज हैं उनमें आपको दोबारा यही सेम स्टफ करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे ये जो रूल क्लोनिंग वाला ऑप्शन है इसका भी फायदा आप उठा सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं और भी प्लस पॉइंट्स की। जैसे मान लो कि आपका डेटा एक्सेल फॉर्मेट में है, क्योंकि अगर आप Tally पे वर्क कर रहे हो तो आपको एक्सेल के बारे में तो जरूर नॉलेज होगी और एक्सेल का यूज आप Tally में देखते ही होंगे। तो मान लो कि आपको जो डेटा मिला है जो कि आपको सिंक करना है या फिर अपने Tally सॉफ्टवेयर पे डालना है, वो डेटा मिला आपको एक्सेल फॉर्मेट में, तो उस डेटा को भी आप यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हो। देखो कैसे, बेसिकली मान लो कि यहाँ पे हम आते हैं ट्रांजेक्शन्स वाले क्राइटेरिया में और जो हमारी एंट्री है वो सेल्स की है। मैं आपको पहले हमारी जो डेटा है उसको मैं शो कर देता हूँ। तो ये मेरा डेटा है, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कि रेफरेंस नंबर ये है, invoice date, GST number, party account name, place of supply वगैरह वगैरह। अगर आपको ये चीजें नहीं पता कि ये आपको कैसे करना है तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड सैंपल का, आपको इस पे जाना है और अगर आपको सैंपल चाहिए कि जिसमें आप प्रोडक्ट वगैरह भी लिख रहे हो तो आप ये सेलेक्ट करोगे आइटम इनवॉइस विथ आइटम। और अगर आपका डेटा ऐसा है जिसमें सिर्फ आपको अकाउंटिंग इनवॉइस शो करना है, प्रोडक्ट वगैरह शो नहीं करने, तो फिर आप ये वाला सेलेक्ट करोगे, नीचे वाला। तो हम क्या करते हैं, सिंपली यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करते हैं। अपलोड पे क्लिक करने के बाद किस कंपनी में हमें डेटा ये डालना है तो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ अमित ट्रेडर्स का। फिर यहाँ पे सेलेक्ट टाइप, तो मैं बता देता हूँ कि हमारा जो डेटा है वो सिर्फ अकाउंटिंग इनवॉइस है, उसमें प्रोडक्ट नहीं है, तो मैंने यहाँ पे इसको सेलेक्ट किया। फिर क्लिक टू अपलोड पे क्लिक करते हैं और कंप्यूटर के जिस भी लोकेशन पे आपने अपना डेटा रखा है, लाइक मैंने डेस्कटॉप पे रखा है, तो मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ और कर देता हूँ ओपन। और इतना करने के बाद आपको सिंपली अपलोड एंड प्रीव्यू पे क्लिक करना है। प्रीव्यू वाला हम ऑप्शन क्यों सेलेक्ट कर रहे हैं, ताकि उसका जो भी हम अपलोड कर रहे हैं उसका एक डेमोन्स्ट्रेशन हमें मिल जाए। आप देख सकते हो कि जैसा डेटा आप वहां देख रहे थे वही डेटा मैं यहाँ पे डेटा अपलोड कर रहा हूँ। और ये करने के बाद मैं यहाँ सेव एंड मैपिंग पे क्लिक करता हूँ। अगर आप ऑन स्क्रीन ध्यान दो तो यहाँ पे हमारे मैपिंग फील्ड्स हमें ऑन स्क्रीन शो कर रहे हैं, जहाँ पे योर शीट हेडर यानी जो हमारे एक्सेल फाइल में हेडर्स है वो हमें यहाँ पे शो कर रहा है, और जो Tally फील्ड्स में कैसे हैं वो हमें यहाँ पे शो कर रहा है। साथ ही इनमें कौन सा हमारा शीट डेटा है वो भी हमें यहाँ पे रिप्रेजेंट किया जा रहा है। इसके बाद में जो डेटा हमारा अनमैप्ड है जो कि अभी यहाँ पे मैपिंग में नहीं है वो हमें यहाँ पे शो कर रहा है। इसके बाद जैसे ही फील्ड्स मैपिंग कंप्लीट हो जाती है फिर यहाँ पे नेक्स्ट टर्म होता है जीएसटी मैपिंग का, जिसमें आप देख सकते हो कि एसजीएसटी लेजर में यहाँ पे मेरा एसजीएसटी आ गया है, सीजीएसटी लेजर में सीजीएसटी और आईजीएसटी लेजर में यहाँ पे मेरा आईजीएसटी आ गया है। फिर मैं यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा और फिर हमें ऑप्शन मिल जाता है लेजर मैपिंग का। इन केस अगर आपको यहाँ पे लेजर मैपिंग करना है तो आप कर सकते हो, लाइक यहाँ पे एसजीएसटी में जब आप ऑप्शन पे जाते हो और अगर आपको इसमें कुछ आपको मैपिंग करनी है तो वो आप यहाँ पे कर सकते हो। इसके बाद आपको सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है और आपकी मैपिंग यहाँ कंप्लीट हो जाती है।
अब जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो ये मुझसे बोल रहा है टू लेजर्स आर मिसमैच। अब ये बड़ा ही अच्छा ऑप्शन है, जरा इस पॉइंट को समझना। देखो ये मुझसे क्या बोल रहा है कि आपने जो दो लेजर्स बना रखे हैं वो मिसमैच है, शायद आपके Tally में एंट्री नहीं हो रखी है, ये लेजर्स आपने क्रिएट नहीं किए हुए और आप इसमें बना रहे हो, तो इसे हम प्रॉपर जस्टिफाई कैसे करें। देखो अब यहाँ पे मैं क्या चाह रहा हूँ कि ये जो लेजर्स है वो नहीं बन रखे और मैं चाहता हूँ कि इस लेजर्स को मैं क्रिएट करूँ। तो ये जो इसका ऑप्शन है ऑटो लेजर क्रिएशन, ये ऑटोमेटिकली इस लेजर को क्रिएट कर देगा। देखो कैसे, आप यहाँ देखोगे पार्टी अकाउंट नेम में आपको यहाँ प्लस का सिंबल दिख रहा है, आपको सिंपली इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद choose an option to proceed, तो हम यहाँ पे बोलेंगे कि भाई एक ऑप्शन ये बोल रहा है क्रिएट विदाउट रिव्यू, मतलब हमें दिखाई नहीं, अपने मन से क्रिएट कर दे। हम बोलेंगे ऐसा क्यों, हमें दिखाओ भी और फिर इसे क्रिएट करो। तो रिव्यू बिफोर क्रिएशन हमने सेलेक्ट किया और करेंगे क्रिएट पे क्लिक। अब जैसे मैं क्रिएट पे क्लिक करूंगा तो ये मुझे पहले एक ओवरव्यू देगा कि ये एक्स वाई जेड ये सन्ड्री डेटर्स है, ए बी सी ये भी सन्ड्री डेटर्स है और ये इसके ट्रांजेक्शन है जो कि ऑन स्क्रीन आपके सामने है। तो अगर ये आपको सही नहीं लग रहा तो आप इसे रिजेक्ट कर सकते हो, अदरवाइज ये बिल्कुल सही है। यहाँ पे ऑटोमेटिकली इसने क्रिएट कर दिया। हम इसे सिंपली यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और इसे सेव पर क्लिक कर देंगे। अब ये जो हमारा ऑटो लेजर क्रिएशन हुआ है इसको हमने सेव कर लिया है और अब अगर मैं यहाँ पे जाऊं वापस तो मुझे अब यहाँ पे कोई भी एरर शो नहीं करेगा। आप देख सकते हो वाउचर टाइप, ये सारी चीजें, पहले यहाँ पे एक सिंबल आ रहा था जो कि शो कर रहा था कि इसमें अभी कमी है, तो अब यहाँ पे ये चीजें मुझे शो नहीं कर रहा। तो इसका ऑटो लेजर क्रिएशन वाला जो पार्ट है ये भी काफी ज्यादा हेल्पफुल है जब आप इसमें काम करते हो तो। अब दोस्तों बात करते हैं एक और अमेजिंग ऑप्शन की, और ये आपको खुद करके देखना है। देखो ऑप्शन क्या है, ये ऑप्शन है ऑडिट का। इससे क्या होगा, मान लो कि आपका कोई क्लाइंट है और उस क्लाइंट की आपकी पूरी जीएसटी डिटेल्स आपको चाहिए, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे आओगे और सिंपली गेट जीएसटी डेटा पे क्लिक करोगे। इसके बाद कंपनी की डिटेल्स आपको फिल कर देनी है और इस सिंपल प्रोसीजर को फॉलो करने के बाद आपको कंप्लीट डेटा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरह से। इस तरह से आप ऑडिट ऑप्शन को यूज कर सकते हैं। अब इसके बाद बात करते हैं इसके एक और अमेजिंग एआई टूल के बारे में, जो कि है सी ए जीपीटी। अब नॉर्मली हम चैट जीपीटी बहुत सुनते हैं, तो यहाँ पे सी ए जीपीटी की भी बात कर लेते हैं। कई ऐसे Tally यूजर्स हैं, लाइक आप हो गए, मैं हो गया, जिनको काफी सारे डाउट्स रहते हैं और जब हम काम कर रहे होते हैं तब सोचते हैं उस डाउट को कैसे क्लियर करें। तो यहाँ पे जो इसका ये एआई टूल है ये आपको उन सभी डाउट्स को क्लियर करने में आपकी हेल्प करता है। लाइक मैंने इससे पूछ लिया कि व्हाट इज SGST, मान लो मुझे इसकी प्रॉपर नॉलेज नहीं है और मुझे मेरे जूनियर्स को समझाना है, तो मैं यहाँ पे व्हाट इज SGST लिखता हूँ और इसके बिहाफ पे ये अपने एआई टूल के बिहाफ पे मुझे प्रॉपर आंसर इसका लिख के दे देगा। और नॉर्मली ऑन स्क्रीन आप देख सकते हो कि SGST के बारे में प्रॉपर डिटेलिंग इसने मुझे यहाँ पे शो कर दी है कि SGST का पूरा मतलब क्या होता है, ये क्या चीज़ है, कैसे कैसे जो भी है, इससे रिलेटेड जितने टर्म्स है उसके ऊपर एक प्रॉपर पैराग्राफ इसने अपने एआई टूल के बिहाफ पे मुझे यहाँ प्रोवाइड कर दिया। तो इसी तरह से अगर आपके माइंड में कभी भी डाउट्स आते हैं टैक्सेशन, अकाउंटिंग या जो भी टर्म्स है, तो ये इन सभी डाउट्स को आपको क्लियर कर देता है। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की, जो कि है रिपोर्ट्स एनालिसिस। देखो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जब आप कहीं पे वर्क कर रहे हो as office person, as an accountant, तो आपको अपने सीनियर्स को, सुपरवाइजर को रिपोर्ट्स रिप्रेजेंट करना पड़े। तो यहाँ पे रिपोर्ट क्राइटेरियाज में आप अपनी कंपनी के बिहाफ पे डिफरेंट रिपोर्ट्स को एनालाइज कर सकते हैं और अपने सीनियर और सुपरवाइजर को भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो रिपोर्ट एनालिसिस वाला जो टर्म है वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है because इसकी जरूरत ऑफिस फील्ड में पड़ती ही पड़ती है। इसके साथ ही मान लो टॉप फाइव कस्टमर्स आपको देखने हैं, top five suppliers, top five trending items, तो इस तरीके से डिफरेंट बेसिस पे आप रिपोर्ट्स को एनालाइज कर सकते हो और अपने सीनियर्स या फिर जो भी आपके टीम लीडर हैं, हेड हैं, उनको आप बड़ी आसानी से और प्रोफेशनल वे में रिपोर्ट्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों Suvit software के बारे में जान के और इसके फंक्शंस एंड टूल्स को जान के आपको बहुत ही मजा आया होगा और कहीं ना कहीं आपको पता चला होगा कि अगर आप अपने Tally के काम को आसान बनाना चाहते हैं तो ये टूल आपकी कितने ज़्यादा हेल्प कर सकता है। अब इसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहां से आप इस पर एक्सेस कर सकते हो। अदरवाइज प्रोसीजर आपको पता है, गूगल पे जाओ, Suvit टाइप करो और आप सीधा प्रॉपर वेबसाइट पे एक्सेस हो जाओगे, जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं और अपने काम के लिए यूज कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.